देखो दोस्तों, इस मैच के अंदर टीम बनाने से पहले आपको कुछ चीजों का ध्यान में रखना है। सबसे पहली बात, ये वाला मैच केन विलियमसन नहीं खेलेंगे, उनकी जगह टिम साउदी इस मैच के अंदर कप्तान रहने वाले हैं न्यूजीलैंड की तरफ से। लेकिन इंपॉर्टेंट चीज क्या है, अगर विलियमसन मैच नहीं खेलेंगे तो तीन नंबर पे बैटिंग करने कौन आएगा। दूसरी बात, ये वाला मैच खेला जाएगा McLean Park Napier के ग्राउंड के ऊपर और यहाँ की पिच काफी क्रूशियल रह सकती है आपके लिए टीम बनाते समय। और सबसे इंपॉर्टेंट बात, इस मैच के अंदर वेदर का भी रोल रह सकता है और हम इन्हीं सब चीज़ों का डिस्कशन करेंगे जिसकी मदद से आप अच्छी टीम बना सको। तो वीडियो पूरा याद से देख लीजिएगा और साथ ही आपके लिए इस वीडियो में खास मौका जिसमें आप जीत सकते हो ब्रांड न्यू महिंद्रा थार, वो भी सबसे कम कॉम्पिटिशन में। तो वीडियो पूरा याद से देख लीजिएगा। दोस्तों आज हम बात करेंगे न्यूजीलैंड वर्सेस इंडिया के बीच होने वाले तीसरे टी ट्वेंटी मैच के बारे में, जो कि खेला जाएगा McLean Park Napier के ग्राउंड के ऊपर 22 नवंबर को दोपहर को 12 बजे मैच स्टार्ट होगा इंडियन टाइम के अनुसार। सबसे पहली बात, अभी तक अगर आपने हमारे Telegram चैनल को ज्वाइन नहीं किया है तो ज्वाइन कर लीजिए, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया है। वहीं दोस्तों अभी तक अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए। दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज यार इस वीडियो को लाइक याद से कर दीजिएगा। तो दोस्तों वीडियो की स्टार्टिंग करते हो, सबसे पहले हम बात कर लेते हैं Venue स्टेट्स के बारे में। देखो दोस्तों, आपको पता है कि ये मैच खेला जाएगा McLean Park Napier के ग्राउंड के ऊपर। अगर दोस्तों इस ग्राउंड की बात करें तो इस ग्राउंड के ऊपर टी ट्वेंटी इंटरनेशनल के चार मैच खेले जा चुके हैं, जिसमें पहले बैटिंग करने वाली टीम ने दो और सेकंड बैटिंग करने वाली टीम ने दो मैच जीते हैं। यानी दोस्तों मैच कोई भी टीम जीत सकती है, बैटिंग फर्स्ट या बैटिंग सेकंड। वहीं दोस्तों इन चार मैचों के अंदर फर्स्ट इनिंग का एवरेज स्कोर एक सौ बयासी रन है। यानी दोस्तों कहीं ना कहीं पिच यहाँ पे बैट्समैन को भी फेवर करती हुई दिख सकती है। वहीं दोस्तों अगर हम बात करें इन चार मैचों में स्कोर पैटर्न की, तो 150 से नीचे स्कोर एक बार बनाए, एक सौ सत्तर से एक सौ नवासी के बीच में स्कोर दो बार बनाए और 190 प्लस स्कोर एक बार बनाए। यानी दोस्तों चार में से तीन मैच हाई स्कोरिंग रहे थे, तो कहीं ना कहीं पिच आपको बैटिंग फ्रेंडली देखने को मिल सकती है। वहीं दोस्तों इस ग्राउंड पे खेले गए लास्ट के दो टी ट्वेंटी मैचेस की बात करें तो 2021-2020 के अंदर खेले गए थे, जिसमें एक मैच खेला गया था न्यूजीलैंड और बांग्लादेश के बीच, जिसके अंदर न्यूजीलैंड की टीम ने पहले बैटिंग की, एक सौ तिहत्तर रन बनाए पांच विकेट पे, बांग्लादेश ने एक सौ बयालीस रन बना पाई थी सात विकेट पे, और वो मैच अट्ठाईस रनों से न्यूजीलैंड जीत गई थी, जिसके अंदर प्लेयर ऑफ the match थे ग्लेन फिलिपी। अगर दोस्तों उस मैच में हम फास्ट वर्सेस स्पिन की बात करें तो फर्स्ट इनिंग में फास्ट बॉलर को तीन विकेट और स्पिनर को दो विकेट, और दूसरी इनिंग में फास्ट बॉलर को छह विकेट और स्पिनर को एक विकेट मिला था। वहीं दोस्तों उससे पहले एक मैच खेला गया था न्यूजीलैंड और पाकिस्तान के बीच, जिसके अंदर न्यूजीलैंड की टीम ने पहले बैटिंग की, एक सौ तिहत्तर रन बनाए सात विकेट पे, पाकिस्तान ने एक सौ सत्तर रन बना के चार विकेटों से मैच जीत लिया था। अगर दोस्तों उस मैच में हम बात करें फास्ट वर्सेस स्पिन की, तो पहली इनिंग में फास्ट बॉलर को सात विकेट, स्पिनर को कोई विकेट नहीं, दूसरी इनिंग में फास्ट बॉलर को छह विकेट, स्पिनर को कोई विकेट नहीं मिला था। अब देखो दोस्तों, दोनों में से एक मैच बैटिंग फर्स्ट करने वाली टीम ने जीता है, एक मैच बैटिंग सेकंड करने वाली टीम ने जीता है, तो मैच तो कोई भी टीम जीत सकती है। लेकिन दोस्तों दोनों के दोनों मैच फर्स्ट इनिंग के अंदर काफी हाई स्कोरिंग गए थे, एक सत्तर प्लस गए थे, तो आप देख सकते हो। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज क्या दोस्तों कि इन दोनों मैचों के अंदर आपको बता दूं दोनों मैचों के अंदर ग्लेन फिलिपी ने कमाल का परफॉर्मेंस दिया था और इस प्लेयर का सिलेक्शन थोड़ा कम रहेगा, ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी है। और तीसरी सबसे इंपॉर्टेंट बात, इन दोनों मैचों के अंदर स्पिनर को उतने विकेट नहीं मिले थे, एक दो विकेट मिला था लेकिन ज़्यादा विकेट नहीं मिले थे, तो आपको ये चीज़ें ध्यान में रखनी है। वहीं दोस्तों इंडिया और न्यूजीलैंड के बीच दूसरा टी ट्वेंटी मैच खेला गया था, अगर उसके रिकॉर्ड की बात करें तो उस मैच के अंदर इंडिया की टीम ने पहले बैटिंग की, एक सौ इक्यानवे रन बनाए छह विकेट पे, न्यूजीलैंड एक सौ छब्बीस रन बना के ऑल आउट हो गई थी और वो मैच इंडिया 65 रनों से जीत गई थी। उस मैच में प्लेयर ऑफ द मैच थे सूर्य कुमार यादव। अगर दोस्तों उस मैच में हम बात करें इंडिया की तरफ से, ईशान किशन ने छत्तीस रन, ऋषभ पंत ने पांच, सूर्य कुमार यादव एक सौ ग्यारह, श्रेयस अय्यर तेरह, हार्दिक पांड्या तेरह रन कोई विकेट नहीं, दीपक हुड्डा जीरो रन चार wicket, Washington Sundar zero run एक विकेट, अर्शदीप सिंह को विकेट नहीं मिला था, मोहम्मद सिराज को दो विकेट, यूजी चहल को दो विकेट और भुवनेश्वर कुमार को एक विकेट मिला था। वहीं दोस्तों उस मैच में न्यूजीलैंड की तरफ से Finn Allen zero, Devon Conway पच्चीस, केन विलियमसन इकसठ, ग्लेन फिलिपी बारह, डार्ली मिचेल दस, टिम साउदी तीन विकेट, लोकी फर्गूसन दो, एडम मिलने, जेम्स निसम और मिचेल सेंटनर को कोई विकेट नहीं मिला था और I S Sodhi को एक विकेट मिला था। अब देखो दोस्तों इसके बेसिस पे अगर हम जाएं तो इंडिया की टीम यहाँ पे ऋषभ पंत के जगह हो सकता है शुभमन गिल या संजू सैमसन को मौका दे सकती है ओपनिंग करने के लिए। उसके बाद दोस्तों आपको बता दूं कि यहाँ पे न्यूजीलैंड की टीम में केन विलियमसन ने लास्ट मैच में इकसठ रन बनाए थे, लेकिन ये वाला मैच नहीं खेलेंगे। तो न्यूजीलैंड में यहाँ पे मार्क चैपमैन, ग्लेन फिलिपी या डार्ली मिचेल में से कोई तीन नंबर पे बैटिंग करने आ सकता है, वो कौन आ सकता है वो मैं आपको आगे बताऊंगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ की पिच के ऊपर स्पिनर को थोड़ी कम मदद मिलती है as compare to fast bowler. तो लास्ट मैच के अंदर अर्शदीप सिंह विकेट लेस रहे थे, इस मैच में कमाल कर सकते हैं। और दोस्तों लास्ट मैच के अंदर एडम मिलने भी विकेट लेस रहे थे, इस मैच में कमाल कर सकते हैं। बाकी दोस्तों जो फाइनल Pitch Report आएगी वो मैं आपको टेलीग्राम पे प्रोवाइड कर दूंगा और टेलीग्राम का लिंक मिलेगा आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप लिंक पे क्लिक करके ज्वाइन कर सकते हैं। और दोस्तों एक बार फिर से अगर मैं आपके लिए चीज़ें समराइज करूं तो मैच कोई भी टीम जीत सकती है, लेकिन थोड़ा सा फर्स्ट इनिंग में बैटिंग करने वाली टीम डोमिनेट कर सकती है। स्पिनर को थोड़ा कम वेटेज मिला है यहाँ पे, यानी विकेट थोड़ी कम मिली है। ग्लेन फिलिपी का रिकॉर्ड इस ग्राउंड के ऊपर आउटस्टैंडिंग रिकॉर्ड है, काफी कम बंदे सेलेक्ट करेंगे, पर फिफ्टी परसेंट चांस है मैच के दौरान बारिश आने का, तो आप टीम बनाते इसमें चीज़ ध्यान में रख लीजिएगा। तो दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले हम बात कर लेते हैं कि आप कैसे जीत सकते हो ब्रांड न्यू महिंद्रा थार। सबसे पहले आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिलेगा, आपको लिंक पे क्लिक करना है और My11Circle ऐप को डाउनलोड कर लेना है। और दोस्तों अगर आप इंडिया और न्यूजीलैंड के तीसरे टी ट्वेंटी मैच के अंदर My11Circle ऐप पे मेगा लीग के अंदर फर्स्ट रैंक लाते हो तो आपको मिलेगी brand new Mahindra Thar as a first prize. अब देखो दोस्तों आपके मन में सवाल आ सकता है कि आप My11Circle ऐप पे ही क्यों खेले, क्योंकि दोस्तों आपको My11Circle ऐप पे कम कंपटीशन देखने को मिलता है as compare to other fantasy platform, यानी आपके जीतने के चांस ऑटोमेटिक बढ़ जाते हैं। साथ ही दोस्तों काफी बंदों का ये भी सवाल रहता है कि क्या My11Circle सच में थार देता है। देखो दोस्तों मैं आपको विनर प्रूफ दिखाता हूँ। ये है अभिनव मिश्रा फ्रॉम रायबरेली, ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड वाले मैच में इस भाई ने थार जीती थी, उसको मिली भी थी। आप भी जीत सकते हो। वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया है, लिंक पे क्लिक कर लीजिए, My11Circle ऐप डाउनलोड कर लीजिए। और दोस्तों अगर आप अभी हमारे लिंक से डाउनलोड करते हो और फर्स्ट डिपॉजिट करते हो तो आपको मिलेगा twenty percent extra cash on your first deposit. तो जल्दी कीजिए, वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया है, लिंक पे क्लिक कीजिए, My11Circle ऐप डाउनलोड कीजिए और खेलना स्टार्ट कीजिए।
तो दोस्तों हम बात कर लेते हैं probable playing 11 of New Zealand with batting order. देखो दोस्तों प्रिडिक्टेड Playing XI है, अगर इस Playing XI में किसी एक या दो प्लेयर का चेंज होता है तो वो चीज़ मैं आपको बाद में Telegram पे अपडेट कर दूंगा। न्यूजीलैंड की तरफ से आपको ओपनिंग करते दिखेंगे फिन एलन और डिवोन कॉनवे, और तीन नंबर पर बैटिंग करने आ सकते हैं या तो मार्क चैपमैन या ग्लेन फिलिप या डार्ली मिचेल में से कोई एक। अभी के लिए हाई चांस लग रहा है कि तीन नंबर पर मार्क चैपमैन या ग्लेन फिलिप में से कोई एक बैटिंग करने आ सकता है, क्योंकि दोस्तों ये वाला मैच केन विलियमसन नहीं खेलेंगे। अभी के लिए मान के चलते हैं Finn Allen Devon Conway opening करेंगे, तीन नंबर पे हो सकता है ग्लेन फिलिपी बैटिंग करने आ जाए। उसके बाद मिडिल ऑर्डर की कमान संभालेंगे Daryl Mitchell, James Neesham, Mitchell Santner और बॉलिंग की कमान संभालेंगे Tim Southee, I S Sodhi, Blair Tickner या एडम मिलने में से कोई एक खेल सकता है, लोकी फर्गूसन। उसके बाद यहाँ पे मिचेल सेंटनर भी बॉलिंग करेंगे और कभी कभार यहाँ पे डार्ली मिचेल या जेम्स नीशम में से भी कोई बॉलिंग करने आ जाता है। अब सेफ ऑप्शन की बात करें, आपको पता है डिवोन कॉनवे सेफ है, आपको पता है टिम साउदी सेफ है, आपको पता है लोकी फर्गूसन सेफ है, आपको पता है I S Sodhi safe है। ये तीन चार प्लेयर आपको सेफ दिख रहे हैं। लेकिन आपको बता दूं कि यहाँ की पिच काफ़ी हद तक बैट्समैन को ओरिएंटेड रहती है, जहाँ पे फिन एलन आपके लिए ग्रैंड लीग के पर्सपेक्टिव से काफ़ी इंपॉर्टेंट रह सकते हैं, ये प्लेयर कमाल कर सकता है। दूसरा दोस्तों यहाँ पे ग्लेन फिलिपी का रिकॉर्ड इस ग्राउंड के ऊपर कमाल का है, कम सिलेक्शन होगा और शायद इस मैच में तीन नंबर बैटिंग करने भी आए तो ये प्लेयर थोड़ा इंपॉर्टेंट रह सकता है। उसके बाद दोस्तों आपको पता है कि यहाँ पे केन विलियमसन नहीं खेलेंगे तो डार्ली मिचेल का बैटिंग ऑर्डर भी प्रमोट कर दिया जा सकता है और इस प्लेयर का सिलेक्शन भी काफ़ी कम रहेगा और ये प्लेयर तो एक आधे ओवर की बॉलिंग भी डाल सकता है। उसके बाद दोस्तों अगर यहाँ पे न्यूजीलैंड की टीम थोड़ा बहुत चेंज करेगी तो माइकल ब्रेसवेल को भी मौका दिया जा सकता है। अब देखो दोस्तों यहाँ पे अगर तीन नंबर पे मार्क चैपमैन बैटिंग करने आते हैं तो ये प्लेयर भी काफ़ी इंपॉर्टेंट रह सकता है, आपको ये चीज़ ध्यान में रखनी है क्योंकि दोस्तों मैक्सिमम जनता भेड़चाल चलने वाली है। उसके बाद दोस्तों आप बता दूं कि इस ग्राउंड के ऊपर फास्ट बॉलर को भी विकेट मिलते हैं, तो एडम मिलने या ब्लेयर थिकनर में से जो भी खेलेगा वो प्लेयर भी आपके लिए ग्रैंड लीग में डिफरेंस क्रिएट कर सकता है, ये आपको ध्यान में रखना है टीम बनाते समय। बाकी हाई चांस आपको यही Playing XI देखने को मिलेगी। अगर इस Playing XI में किसी एक या दो प्लेयर का चेंज होता है तो वो चीज़ मैं आपको बाद में Telegram पे अपडेट कर दूंगा। तो दोस्तों हम बात कर लेते हैं probable playing 11 of India with batting order. देखो दोस्तों इंडिया की टीम एक मैच ऑलरेडी जीत चुकी है और इंडिया के लिए मस्ट विन मैच है सीरीज जीतने के लिए। तो अगर हम बात करें इंडिया की Playing XI के बारे में तो यहाँ पे आपको ओपनिंग करते दिखेंगे ईशान किशन। उनके साथ दोस्तों लास्ट मैच में तो ऋषभ पंत ओपनिंग करने आए थे, लेकिन इस मैच में शुभमन गिल या संजू सैमसन में से किसी को मौका दिया जा सकता है और वो प्लेयर ओपनिंग करने भी आ सकता है, या फिर दीपक हुड्डा का भी बैटिंग ऑर्डर प्रमोट किया जा सकता है, दीपक हुड्डा को भी ओपनिंग करने के लिए भेजा जा सकता है। आपको ये चीज़ें ध्यान में रखनी है। उसके बाद तीन नंबर बैटिंग करने आए थे सूर्य कुमार यादव। उसके बाद दोस्तों इंडिया की तरफ से मिडिल ऑर्डर की कमान संभाल सकते हैं श्रेयस अय्यर, हार्दिक पांड्या, वॉशिंगटन सुंदर, दीपक हुड्डा। अगर बैटिंग पर ऑर्डर प्रमोट नहीं किया जाएगा तो ये प्लेयर पांच या छह नंबर बैटिंग करने आएगा। उसके बाद दोस्तों इंडिया के लिए बॉलिंग की कमान संभाल सकते हैं भुवनेश्वर कुमार, अर्शदीप सिंह, मोहम्मद सिराज और यूजी चहल।
अगर कोई सी बॉलिंग में चेंज करेगी तो इंडिया की टीम उमरान मलिक को मौका दे सकती है इस मैच के अंदर, लेकिन हाई चांस है यही प्लेइंग इलेवन देखने को मिलेगी। एक दो चेंज हो सकता है, ऋषभ पंत की जगह संजू सैमसन या शुभमन गिल में मौका दिया जा सकता है, या फिर ऋषभ पंत की जगह दीपक हुड्डा का बैटिंग ऑर्डर प्रमोट किया जा सकता है। और हुड्डा का अगर बैटिंग ऑर्डर प्रमोट होता है तो ये प्लेयर काफी क्रूशियल रह सकता है। अब सेफ ऑप्शन की बात करें, ईशान किशन सेफ है, सूर्य कुमार यादव सेफ है, हार्दिक पांड्या सेफ है, भुवनेश्वर कुमार सेफ है, मोहम्मद सिराज सेफ है और यूजी चहल सेफ है। ये छह प्लेयर आपके लिए सेफ है और अर्शदीप भी सेफ है। ये छह सात प्लेयर आपके लिए सेफ है। ग्रैंड लीग की टीम बनाओ तो यहाँ पे श्रेयस अय्यर का सिलेक्शन कम रहेगा, ग्रैंड लीग का काफी अच्छा प्लेयर रह सकता है। उसके बाद दीपक हुड्डा का सिलेक्शन कम रहेगा, अगर बैटिंग ऑर्डर प्रमोट किया जाता है तो काफी इंपॉर्टेंट प्लेयर रह सकता है। उसके बाद वॉशिंगटन सुंदर है, इस प्लेयर का सिलेक्शन कम होगा, अर्शदीप का भी सिलेक्शन थोड़ा कम रहेगा। और अगर दोस्तों इंडिया की टीम उमरान मलिक को मौका देती है तो इस प्लेयर का सिलेक्शन कम रहेगा, ये प्लेयर भी इंपॉर्टेंट रह सकता है। बाकी हाई चांस आपको यही प्लेइंग इलेवन देखने को मिलेगी। अगर इस प्लेइंग इलेवन में किसी एक या दो प्लेयर का चेंज होता है वो चीज़ मैं आपको बाद में टेलीग्राम पे अपडेट कर दूंगा। दोस्तों हम कर लेते हैं प्लेयर कंपैरिजन। देखो दोस्तों ये प्लेयर कंपैरिजन हम करेंगे सेक्शन वाइज। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं विकेट कीपर सेक्शन के बारे में। विकेट कीपर हमारे पास न्यूजीलैंड की तरफ से डिवोन कॉनवे ओपनिंग करते हैं, लास्ट मैच में 25 रन बनाए थे। फिन एलन ओपनिंग करते हैं, लास्ट मैच में जीरो। वहीं दोस्तों इंडिया की तरफ से संजू सैमसन लास्ट वाला मैच नहीं खेले थे, अगर ये वाला मैच खेलते तो ओपनिंग करने भी आ सकते हो, चार नंबर बैटिंग करने भी आ सकते हैं। अपने टी ट्वेंटी करियर में सोलह मैचों में दो सौ छियानवे रन बनाए, इक्कीस पॉइंट चौदह की एवरेज से। ऋषभ पंत दोस्तों लास्ट मैच में ओपनिंग करने आए थे, छह रन बनाए थे। इस मैच में श्योरिटी नहीं कि ऋषभ पंत ओपनिंग करने आएंगे या नहीं आएंगे, अभी के लिए मान के चलते हैं कि ओपनिंग करने आएंगे, बाकी चांस थोड़े कम लग रहे हैं। सेफ ऑप्शन की बात करें, फर्स्ट चॉइस आपके लिए डिवोन कॉनवे फॉर श्योर, क्योंकि मोस्ट ऑफ टाइम आपका ओपोनेंट भी लेगा, विकेट कीपर भी है और स्मॉल लीग के लिए सबसे बेस्ट ऑप्शन है। ग्रैंड लीग की बात करें तो अगर न्यूजीलैंड की टीम पहले बैटिंग करे तो आप फिन एलन को भी मौका दे सकते हो अपनी ग्रैंड लीग की टीम के अंदर, ये प्लेयर भी कमाल कर सकता है। उसके बाद दोस्तों अगर आपको लगे ऋषभ पंत फिर से बैटिंग करने आएगा तो आप एक आधी टीम में ऋषभ पंत को लेने का रिस्क ले सकते हो, बाकी सेफ ऑप्शन आपके लिए डिवोन कॉनवे रहने वाला है। और अगर दोस्तों संजू सैमसन खेलता है और ये प्लेयर ओपनिंग करने आता है तो ये प्लेयर काफी क्रूशियल रह सकता है। इवन आप जीएल के अंदर सीवीसी भी ट्राई कर सकते हो एक आधी टीम के अंदर इस प्लेयर को। अब दोस्तों हम बात कर लेते हैं बैट्समैन के बारे में। बैट्समैन दोस्तों हमारे पास न्यूजीलैंड की तरफ से केन विलियमसन जो कि ये मैच शायद नहीं खेलेंगे, मार्क चैपमैन तीन नंबर बैटिंग करने आ सकते हैं अगर खेलते हैं तो। उसके बाद ग्लेन फिलिपी तीन या चार नंबर बैटिंग करने आ सकते हैं, लास्ट मैच में बारह रन बनाए थे। डार्ली मिचेल पांच नंबर बैटिंग करने आ सकते हैं, लास्ट मैच में दस रन। वहीं दोस्तों इंडिया की तरफ से सूर्य कुमार यादव तीन नंबर बैटिंग करने आ सकते हैं, लास्ट मैच में एक सौ ग्यारह रन। श्रेयस अय्यर चार नंबर बैटिंग करने आए थे, लास्ट मैच में तेरह रन। शुभमन गिल लास्ट मैच नहीं खेले थे। ईशान किशन ने ओपनिंग की थी, छत्तीस रन बनाए थे। सेफ ऑप्शन की बात करें, first choice Surya Kumar Yadav, second choice Glenn Phillips, third choice Ishan Kishan, ये तीनों आपके लिए सेफ है। अगर आप चौथा बैट्समैन चूज करना चाहो तो आप यहाँ पे मार्क चैपमैन और डार्ली मिचेल में से किसी एक के साथ जा सकते हो। और अगर दोस्तों इंडिया की टीम शुभमन गिल को मौका देती है तो ये प्लेयर आपके लिए जीएल में एक अच्छा ऑप्शन रह सकता है। दूसरी बात दोस्तों, यहाँ पे ज्यादातर लोग हैं वो सूर्य कुमार यादव के ऊपर साथ जाने वाली है, भेड़ चाल चलने वाली है, यानी ऑलमोस्ट 92% सिलेक्शन होगा, ऑलमोस्ट 30-40% लोग इसको कैप्टन वाइस कैप्टन बनाएंगे। अगर आप मेरी तरह एक आधी टीम में रिस्क लेते हो तो एक आधी टीम में आप यादव को उड़ा सकते हो। यादव को आउट कौन कर सकता है? यादव को आउट कर सकते हैं दो ही प्लेयर, एक का नाम है मिचेल सेंटनर, दूसरे का नाम है I S Sodhi. Spinner आएंगे यादव के सामने, मारने के चक्कर में आउट हो सकता है, ये चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है। बाकी दोस्तों अगर आप यादव पर रिस्क लो तो फिर आप अय्यर के ऊपर ज़्यादा ट्रस्ट दिखा सकते हो, ये चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है। अब दोस्तों हम बात कर लेते हैं ऑलराउंडर के बारे में।
ऑलराउंडर में दोस्तों हमारे पास न्यूजीलैंड की तरफ से James Neesham right arm fast medium bowling कर लेते हैं। लास्ट मैच में जीरो रन बनाए थे, कोई विकेट नहीं मिला था। Michael Bracewell right arm off break bowler, last match नहीं खेले थे। Mitchell Santner left arm orthodox bowling करते हैं, लास्ट मैच में दो रन कोई विकेट नहीं। वहीं दोस्तों हमारे पास इंडिया की तरफ से Hardik Pandya right arm fast medium bowling करते हैं, लास्ट मैच में तेरह रन कोई विकेट नहीं। Washington Sundar right arm off break bowling करते हैं, लास्ट मैच में जीरो रन एक विकेट। और देखो दोस्तों वॉशिंगटन सुंदर है, ये प्लेयर डिवोन कॉनवे के सामने पावर प्ले के अंदर बॉलिंग करने आ सकता है और लास्ट मैच में भी डिवोन कॉनवे को वॉशिंगटन सुंदर ने आउट किया था। Deepak Hooda right arm off break bowling कर लेते हैं, लेकिन दोस्तों दीपक हुड्डा पार्ट टाइम बॉलर है। लास्ट मैच के अंदर इस प्लेयर को चार विकेट जरूर मिले थे, लेकिन एक विकेट, तीन विकेट है वो लास्ट एक ही ओवर में मिल गए थे। तो ये जरूरी नहीं कि इस मैच में विकेट मिलेंगे, लेकिन एक चीज हो सकती है, दीपक हुड्डा का इस मैच के अंदर बैटिंग ऑर्डर प्रमोट किया जा सकता है, ओपनिंग करने भेज दिया जा सकता है, और अगर हुड्डा को ओपनिंग करने भेजा जाए तो ये प्लेयर काफी इंपॉर्टेंट रह सकता है। अब सेफ ऑप्शन की बात करें, first choice Hardik Pandya, second choice Mitchell Santner, दोनों सेफ है। ग्रैंड लीग की टीम बनाओ, अगर हुड्डा ओपनिंग करने आए तो मस्ट पिक है। उसके बाद वॉशिंगटन सुंदर को अगर आप अपनी टीम में ज़्यादा विश्वास दिखा रहे हो तो डिवोन कॉनवे पर रिस्क ले सकते हो। उसके बाद अगर यहाँ पे माइकल ब्रेसवेल या जेम्स नीशम में किसी को मौका मिलता है तो आप एक आधी टीम में रिस्क ले सकते हो। बाकी सेफ आपके लिए हार्दिक पांड्या और मिचेल सेंटनर ही रहने वाले। अब दोस्तों हम बात कर लेते हैं बॉलिंग के बारे में। बॉलिंग में दोस्तों हमारे पास न्यूजीलैंड की तरफ से Blair Tickner right arm fast medium bowling करते हैं, लास्ट वाला मैच नहीं खेले थे। अपने टी ट्वेंटी कैरियर में चौदह मैचों में पंद्रह विकेट ले चुके हैं। Tim Southee right arm fast bowling करते हैं, लास्ट मैच में तीन wicket. Lockie Ferguson right arm fast bowling करते हैं, लास्ट मैच में दो wicket. Ish Sodhi right arm leg break bowler, last match में एक विकेट। और एडम मिलने को लास्ट मैच में विकेट नहीं मिला था। वहीं दोस्तों इंडिया की तरफ से Arshdeep Singh left arm fast medium bowler है, लास्ट मैच में विकेट नहीं मिला था। Bhuvneshwar Kumar right arm fast, last match में एक विकेट। मोहम्मद सिराज को लास्ट मैच में दो विकेट। यूजी चहल को लास्ट मैच में दो विकेट। उसके बाद दोस्तों कुलदीप यादव, उमरान मलिक और हर्षल पटेल में से कोई भी लास्ट वाला मैच नहीं खेले थे। अब सेफ ऑप्शन की बात करें, फर्स्ट चॉइस आपके लिए for sure Tim Southee, second Lockie Ferguson, third यहाँ पे आपके लिए अर्शदीप, फोर्थ आप भुवनेश्वर कुमार, मोहम्मद सिराज और यूजी चहल में से किसी एक को दे सकते हो। वहीं दोस्तों ग्रैंड लीग की बात करें तो एडम मिलने का सिलेक्शन कम होगा, ग्रैंड लीग का अच्छा ऑप्शन रह सकता है और यहाँ के पीछे वैसे भी स्पिनर को छोड़ के फास्ट बॉलर ज़्यादा विकेट निकालते हैं। उसके बाद दोस्तों मोहम्मद सिराज का सिलेक्शन कम होगा और अगर दोस्तों इंडिया की टीम उमरान मलिक को इस मैच में मौका देती है तो प्लेयर ग्रैंड लीग में इंपॉर्टेंट रह सकता है, एक आधी टीम में सीवीसी भी ट्राई कर सकते हो। वहीं दोस्तों न्यूजीलैंड की टीम इस मैच में ब्लेयर थिकनर को भी मौका दे सकती है, ये प्लेयर भी थोड़ा इंपॉर्टेंट रह सकता है। अब दोस्तों हम बात कर लेते हैं टीम और टिप्स की। देखो दोस्तों यहाँ पे मैंने एक टीम बनाई है जिसके अंदर मैंने विकेट कीपर में लिया ईशान किशन और डिवोन कॉनवे को, बैटिंग में लिया सूर्य कुमार यादव और ग्लेन फिलिपी को, ऑलराउंडर में लिया हार्दिक पांड्या को, बॉलिंग में लिया Tim Southee, Lockie Ferguson, Yuzi Chahal और अर्शदीप सिंह को। मैंने यहाँ पे नौ प्लेयर चूज किया। अब दसवां प्लेयर क्या हो सकता है, एक बैट्समैन होगा जो कि आप श्रेयस अय्यर को मौका दे सकते हो, ऋषभ पंत को मौका दे सकते हो, या फिर आप यहाँ पे मार्क चैंपमैन या डार्लिंग मिचेल में किसी को मौका दे सकते हो। उसके बाद या फिर आप यहाँ पे आप मिचेल सेंटनर को मौका दे सकते हो, या फिर दोस्तों यहाँ पे आप मोहम्मद सिराज के साथ जा सकते हो। इस टाइप की टीम में कैप्टन वाइस कैप्टन की बात करें तो यहाँ पे यादव सेफ ऑप्शन है, ग्लेन फिलिपी सेफ ऑप्शन है, हार्दिक पांड्या सेफ ऑप्शन है, डिवोन कॉनवे सेफ ऑप्शन है। और अगर यहाँ पे न्यूजीलैंड की टीम पहले बैटिंग करती है उसके में आप फिन एलन को भी अपनी टीम में मौका दे सकते हो, क्योंकि फिन एलन भी यहाँ पे कमाल कर सकते हैं। बाकी दोस्तों अगर कोई और इन्फॉर्मेशन आएगी मैं आपको Telegram पे प्रोवाइड कर दूंगा। वहीं दोस्तों अभी तक अगर आपने My11Circle App को डाउनलोड नहीं किया है तो डाउनलोड कर लीजिए, आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिलेगा, My11Circle App पे दोस्तों अगर आप इस मैच के अंदर मेगा लीग जीतते हो तो आप जीत सकते हो brand new Mahindra Thar as a first prize और कंपटीशन काफी कम है। तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया है, लिंक पे क्लिक कीजिए, My11Circle App डाउनलोड कर लीजिए। तो दोस्तों ये थी मेरी तरफ से इंडिया और न्यूजीलैंड के बीच होने वाले तीसरे मैच की Match Prediction, Pitch Report और Playing XI। मैं उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छी लगी, अच्छी लगी तो लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद। This game is financially risky and habit forming, please play responsibly.